जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको imagination के पावर समझाने वाला हूँ। imagination करके आप कोई भी काम को जल्दी से जल्दी कर सकते हो। जैसे मैं मान लो कोई आपने एक टॉपिक पढ़ा और उसको पढ़ने के बाद बुक को साइड कर दो और उस पर मनन मंथन और चिंतन करो, that is called imagination. यानी बुक को साइड कर दो, जो भी टॉपिक आपने पढ़े, फॉर एग्जांपल न्यूटन्स लॉ पढ़े हो तो न्यूटन्स लॉ के बारे में थोड़ा सा चिंतन करो, मनन मंथन और चिंतन करो उसके बारे में। जैसे बुक को साइड कर दो, न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ क्या होता है, सेकेंड लॉ क्या होता है, थर्ड लॉ क्या होता है। अगर केपलर्स लॉ पढ़ रहे हो तो उसी तरीके से उससे भी पढ़ो। ये मैं एक एग्जाम्पल दिया हूँ न्यूटन्स और केपलर्स का। बाकी आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, Hindi, English, Marathi, science, mathematics, बाकी ऑल सब्जेक्ट पे आप क्या कर सकते हो, imagination कर सकते हो। imagination का पावर बहुत स्ट्रांग होता है और imagination से जो आपने दो-दो घंटे में जो एक-एक चैप्टर पढ़ते हो, तीन घंटे में एक चैप्टर पढ़ते हो, उसको पंद्रह मिनट, दस मिनट, दो मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट में imagination करके कर सकते हो। और हाँ, इसमें मैंने एक सेंटेंस यूज किया है, मैथमेटिक्स। यस, आप मैथमेटिक्स को भी imagination कर सकते हो। बहुत ऐसे बच्चे को कन्फ्यूजन आएगा कि मैथमेटिक्स का तो डेटा होता है, नंबर होता है, उसको कैसे imagination करें। देखो, आप फार्मूला को imagination कर सकते हो, उसको स्टेप को imagination कर सकते हो। कोई भी अगर न्यूमेरिकल है, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन मान लेता हूँ, एग्जाम्पल के तौर पे मैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोल सकता हूँ, बोल रहा हूँ, आप मतलब कोई भी टॉपिक ले सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन के स्टैंडर्ड फार्मूला जैसे मालूम है आपको, a x x square plus b x plus c equal to zero. उसी तरीके से आप, मैंने जो बोला स्टैंडर्ड फार्मूला यानी जनरल फार्मूला उसका बोल दिया। तो अब इसके सॉल्व करने के लिए कितने मेथड होते हैं, तीन मेथड होते हैं। पहला फैक्टराइजेशन मेथड, दूसरा कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड और तीसरा फार्मूला मेथड। तो अभी मैंने क्या किया है, देखो imagination किया है। एक तो जनरल फार्मूला मुझे फिर से याद हो गया और तीनों मेथड मुझे, अ, उसको मालूम चल गया कि तीन मेथड होता है। अब सुनो, ये तीनों मेथड के ऊपर जैसे मैंने फैक्टराइजेशन मेथड के नाम लिया, तो आप अभी इसी वक्त imagination कर लो। कोई भी एक फैक्टराइजेशन मेथड का न्यूमेरिकल अपने मन से निकाल लो, x x square plus five x plus six equal to zero, ऐसे कोई भी एग्जाम्पल रैंडम अपने मन से निकाल लो और उसको थोड़ा सा imagination करो कि कैसे कैसे सॉल्व होगा। चलो ये तो हो गई एक, अ, फैक्टराइजेशन। अगर दूसरा जैसे कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड मैंने बताया, तो उसको भी आपको एक एग्जाम्पल ले लो मन में ही और उसके बाद में उसके स्टेप को देखो, पहला स्टेप क्या होता है, दूसरा स्टेप क्या होता है, तीसरा क्या होता है, चौथा क्या आता है। इस तरीके से आप इसको भी कर सकते हैं। सेम एज फार्मूला मेथड को भी आप कर सकते हो। जैसे कि आपको मालूम है फार्मूला मेथड को, फार्मूला क्या होता है उसका सॉल्व करने के लिए minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. Okay, तो यहाँ से ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे और उसमें पुट करेंगे, रूट्स निकालेंगे और मतलब वहाँ से हमारा रूट्स उसका निकल जाएगा। देखो एक मैंने एग्जाम्पल बताया आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इस तरीके से पूरे मैथमेटिक्स को आप imagination कर सकते हो। और हाँ, ये प्रैक्टिकल है, मैंने अपने खुद लाइफ में बहुत बार प्रैक्टिकल किया है, मैक्सिमम टाइम में प्रैक्टिकल किया है और अभी भी मैं करता हूँ और अपने स्टूडेंट से भी करवाता हूँ। और imagination से बहुत फ़ायदा होता है, आपका टाइम बचता है और गलती होने की संभावनाएं लगभग ना के बराबर होता है। देखो ये स्टार्टिंग जो है ना दोस्त, स्टार्टिंग में थोड़ी प्रॉब्लम होता है, बहुत अजीब सा लगता है, कभी-कभी imagination करते करते हम कहीं और खो जाते हैं, किसी और दुनिया में चले जाते हैं, किसी और।